नमस्कार दोस्तों, मैं संतोष और आप देख रहे हैं online tech support YouTube channel. Guys, आज का टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है उन लोग के लिए जिन्होंने यूट्यूब पे काम करते हैं और अर्निंग भी करते हैं। ये भी एक यूट्यूब का अपडेट है जो नवंबर से लागू होने वाला है। आपको ज़रूर पता होना चाहिए सारे यूट्यूबर को। ये मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि ना आपका यूट्यूब अकाउंट को हैकर से बचाने के लिए आपको सिक्योर रखना पड़ेगा। इसीलिए यूट्यूब एक अपडेट लेकर आया है जो आपको नवंबर से पहले एनेबल करना चाहिए, ठीक है। जैसा कि गाइज आपको पता होगा, आजकल बहुत सारे FRAUD होता रहता है, बहुत बड़े-बड़े चैनल भी हैक हो जाता है, बहुत बड़े-बड़े यूट्यूबर का चैनल हैक हो जाता है और काफ़ी सारे लॉसेस होता है, ठीक है ना। क्योंकि ना हैक के बाद अगर चैनल आपको मिल जाता है तो उसके अंदर वीडियो वगैरह नहीं रहता है और आपका अर्निंग वगैरह जितने भी हो रहा था वो सारे कुछ हैक हो जाता है। तो इसीलिए ये सबको बचाने के लिए आपको ये सारे प्रोसीजर कर लेना होगा जो आज मैं बताने वाला हूँ, इसीलिए आपको वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना होगा। तो चलिए गाइज वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले हमेशा की तरह मैं फिर से रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप हमारे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं कर रहे तो सब्सक्राइब करें, पास में बेल आइकन को दबा के ऑल के ऊपर जरूर क्लिक करें। तो चलिए गाइज आज मैं आपको बताऊंगा ये जो अपडेट के साथ आपका YouTube channel को आप कैसे हैकर से बचा सकते हो, कैसे सिक्योर रखा सकते हो। So first of all you have to enable two step verification on your Google account. तो गूगल अकाउंट में आपका Two step verification को एनेबल करना, करना होगा। वो कैसे, YouTube studio ओपन करने के बाद यहाँ पर आप गाइज देख सकते हो प्रोटेक्ट योर गूगल अकाउंट का एक मैसेज आ रहा होगा। अगर आपके सामने ये नहीं आ रहा है तो आपको भी ये सारे प्रोसीजर कर लेना होगा। नवंबर के बाद ये सारे लागू होने वाला है। आपको यहाँ पे सिंपल सा गेट सिक्योर के ऊपर क्लिक कर लेना होगा। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपके सामने नज़र में आ जाएगा starting November one monetizing creators must turn on two step verification on the Google account use for their YouTube channel to access YouTube studio और YouTube studio content manager. तो इसका मतलब ये होता है जितने भी YouTube channel मोनेटाइज हो चुका है, जितने भी मोनेटाइजिंग क्रिएटर है उन लोग का YouTube studio को यूज करने के लिए गूगल अकाउंट में टू स्टेप वेरिफिकेशन ज़रूर एनेबल कर लेना चाहिए। अगर आप नहीं करा है तो आपको ये करना पड़ेगा। अगर आप ये नहीं करते हो तो आपका अकाउंट हैक हो सकता है। इसलिए गूगल खुद सोच समझ कर ये एक अपडेट लेकर आया है जो नवंबर के बाद लागू हो जाएगा। अगर आपका ये YouTube channel पर ये मैसेज नहीं आ रहा होगा तो आपको ये प्रोसीजर कंप्लीट कर लेना होगा नवंबर से पहले पहले, ठीक है। तो वीडियो को आप कम्प्लीटली वॉच करें बिना स्किप करके। अगर आप स्किप करते हो तो कोई स्टेप आप मिस कर सकते हो। तो गूगल पर आ जाते हैं और यहाँ पे सर्च कर लेते हैं माई अकाउंट। आप किस तरीके से भी आपका अकाउंट के अंदर आ सकते हो। यहाँ पे सिक्योरिटी का ऑप्शन होगा तो इसी के अंदर आपको आ जाना होगा। जैसे मैं सिक्योरिटी के ऊपर क्लिक करूँगा, थोड़ा सा यहाँ पे स्क्रॉल डाउन कर लेने के बाद।
Two step verification का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएगा। अगर आप पहले से एनेबल कर रखे होंगे तो यहाँ पे ऑन का ऑप्शन आ जाएगा, अगर आप नहीं करे होंगे तो यहाँ पे ऑफ आएगा। तो सिंपल से यहाँ पे आपको क्लिक कर देना होगा। जैसे गाइस यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपका ईमेल का पासवर्ड पूछा जाएगा, तो आपको पासवर्ड एंटर करके नेक्स्ट कर देना होगा। उसके बाद आपका जो मोबाइल आप यहाँ पे ऐड करे होंगे वो मोबाइल में एक मैसेज आया होगा, उसके अंदर आपको येस करके एक नंबर यहाँ पे आपको मिलेगा। तो ये जो नंबर आपको मोबाइल के अंदर भी पुट करना पड़ेगा। जैसे कि यहाँ पे भी देख सकते हो हाईलाइट हो रहा है, tap yes on the your Google prompt. तो गूगल प्रॉम्प्ट के थ्रू से जो आया होगा एक मैसेज येस करके आपको वो नंबर आपको यहाँ पे पुट कर देना होगा। तो जैसे कि मैंने यहाँ पे नंबर पुट करूँगा तो यहाँ पे प्रोसेसिंग स्टार्ट हो जाएगा। वो नंबर सही दबाया या नहीं, अगर सही दबाए होंगे तो बाकी का प्रोसेस यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है ना गाइज। नेक्स्ट आपका यहाँ पे टू स्टेप वेरिफिकेशन एनेबल हो जाएगा। जैसे गाइज देख सकते हो टू स्टेप वेरिफिकेशन मैं पहले से ऑन करके रखा हूँ चौदह फरवरी से, और यहाँ पे जो आप मोबाइल यहाँ पे ऐड करे होंगे वो सब कुछ यहाँ पे नज़र में आ जाएगा। एक बात मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा, ज़रूर आपका मोबाइल यहाँ पे ऐड करके रखिए और साथ में आपका यहाँ पे मोबाइल नंबर भी ऐड करके रखिए। अगर कोई भी इनवैलिड एक्टिविटी हो रहा होगा आपका अकाउंट पर तो उसका नोटिफिकेशन आपका मोबाइल में या आपका जो ईमेल एड्रेस में, नहीं तो आपका यहाँ पे मोबाइल नंबर जो दिए होंगे उस पर आ जाएगा, तो आपको पता चल जाएगा तो आपका अकाउंट में कोई इनवैलिड एक्टिविटी करने के लिए कोशिश कर रहा है। तो उसके बाद आपका पासवर्ड वगैरह आप चेंज करके आपका अकाउंट को हैकर से बचा सकते हो। हाँ, और एक बात मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आपके मेल में जो मेल में आप यूट्यूब ओपन करके रखे हो उसी मेल के अंदर कोई सी जगह पर अगर मेल आ रहा है और अनवांटेड मेल होता है, स्पाम करके मेल आता है, तो उसके अंदर कुछ लिंक्स वगैरह रहता है क्लिक करने के लिए, उसमें बोला बोला जाता है, ठीक है। वो लिंक के ऊपर जैसे आप क्लिक करोगे तो आपका अकाउंट वगैरह भी हैक हो सक, हो सकता है। इससे बचने के लिए आपको थोड़ा मेल को वेरीफाई कर, कर लेना होगा और साथ में सोच समझ कर आपको लिंक के ऊपर क्लिक करना होगा, ऐसे भी आपका अकाउंट हैक हो सकता है, इसीलिए ये सब मेल से आपको बच के रहना पड़ेगा। तो गाइज ये एक छोटा सा अपडेट था जो आपको ज़रूर पता होना चाहिए अगर आप यूट्यूब पे काम करते हो। तो गाइज इस तरह वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखें और पास में बेल आइकन को दबा के ऑल के बाद ज़रूर क्लिक करें। तो फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ। So finally thanks for watching.